Acharya Narendra Deva University of Agriculture and Technology Kumarganj Ayodhya में पोस्ट एडवर्टाइज हुई है असिस्टेंट प्रोफेसर की। और इनको जो फिल करने की जो स्टार्ट डेट है वो चार मार्च थी। चार मार्च 2024 से आप जो है ये फॉर्म इनका जो है डाउनलोड कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म इनकी वेबसाइट से। और जो क्लोजिंग डेट है सबमिशन की वो छः अप्रैल है। छः अप्रैल तक इनको ये ऑफलाइन फॉर्म फिल करके आपको भेजना है पोस्ट से। तो जो पोस्ट हैं आप देख लीजिए एक बार, असिस्टेंट प्रोफेसर की आपकी ह्यूमन डेवलपमेंट एंड फार्म जो फैमिली स्टडीज़ हैं वहाँ पे निकली है एक ओबीसी, और extension education and communication management में एक अनरिजर्व पोस्ट निकली है। और ये जो है आपकी कॉलेज ऑफ कम्युनिटी साइंस में निकली है। दूसरा जो है college of horticulture and forestry में फ्रूट साइंस में एक पोस्ट निकली है। और जो आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग का जो कॉलेज है उसमें basic engineering and applied sciences की एक पोस्ट निकली है एससी कैटेगरी में, जबकि farm machinery and power engineering की एक ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में पोस्ट एडवर्टाइज हुई है। जो फिशरीज़ कॉलेज है वहाँ पे आपका fisheries extension economics and statistics में निकली है, एक्वाकल्चर में निकली है एंड एक्वाटिक इन्वायरमेंट मैनेजमेंट में पोस्ट एडवर्टाइज हुई है। कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर में आप देखोगे तो एग्रीकल्चर बिजनेस मैनेजमेंट आप में एक अनरिजर्व, एक ओबीसी और एक एससी कैटेगरी की। प्लांट पैथोलॉजी में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की निकली है, जबकि असिस्टेंट एंटोमोलॉजिस्ट की पोस्ट निकली है वो भी एक निकली है E V E W S category में। असिस्टेंट ब्रीडर की पोस्ट निकली है आपकी एक अनरिजर्व, एक एससी और एक एसटी कैटेगरी में, जबकि जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग की पोस्ट एडवर्टाइज हुई है आपकी एक अनरिजर्व कैटेगरी में। एग्रोनॉमी में एक ओबीसी पोस्ट निकली है, जबकि सीड टेक्नोलॉजी असिस्टेंट की निकली है एक ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में। ठीक है, तो ये आपकी टोटल आपकी पोस्ट हैं जो एडवर्टाइज हुई हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता ही है, मास्टर डिग्री होनी चाहिए आपकी जो भी कंसर्न सब्जेक्ट है, और उसके साथ ही आपका जो है नेट क्वालिफाई होना चाहिए। और अगर आप पीएचडी हो तो नेट आपका जो है एग्जाम्प्टेड रहता है। या तो आप एमएससी नेट होनी चाहिए या पीएचडी होनी चाहिए जो कंसर्न सब्जेक्ट है उसमें। ठीक है, वही सब इसमें दिया है, बेसिक क्वालिफिकेशंस दी है इसमें कि आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन क्या रहेंगी, आप इनको चेक कर लीजिएगा एक बार फॉर्म पर फिल करने से पहले। आपके ये कंसर्न सब्जेक्ट भी है, मतलब अगर आप ये पोस्ट फिल करना चाहते हो human development and family studies में, तो आपकी जो मास्टर डिग्री है अगर वो होम साइंस में है, कम्युनिटी साइंस में है with specialization in human development and family studies, या आपने ह्यूमन डेवलपमेंट में एमएससी की है या चाइल्ड डेवलपमेंट में एमएससी की है, तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। तो ये कंसर्न सब्जेक्ट्स होते हैं बेसिकली जो आपके, आप ने अगर इनमें से किसी में भी डिग्री की है तो आप वो पोस्ट फिल कर सकते हो। एक्सटेंशन के लिए भी इन्होंने ये इतने सारे कंसर्न सब्जेक्ट दिए हैं, फ्रूट साइंस के लिए भी यहाँ पे दिए हैं सब्जेक्ट, कि ऐसा ही नहीं कि आपकी एमएससी सिर्फ फ्रूट, फ्रूट साइंस में तभी आप भर सकते हो। आपने एमएससी इन पोमोलॉजी की है या मास्टर डिग्री इन हॉर्टिकल्चर की है Agriculture with specialization in fruit science किया है, फ्रूट क्रॉप इम्प्रूवमेंट या जेनेटिक रिसोर्सेज में की है या फ्रूट ट्री न्यूट्रिशन में की है, तभी भी आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। तो ये सारे सब्जेक्ट्स के लिए जो है एलाइड सब्जेक्ट्स यहाँ पे दिए गए हैं। आपने इनमें से किसी में भी अपनी मास्टर डिग्री की है तो आप इसको भर सकते हो फॉर्म को। ये आपका क्राइटेरिया रहेगा जो स्कोर कार्ड बनता है API score card assistant professor के लिए। आप चेक कर लीजिएगा ग्रेजुएशन के लिए जितने भी मार्क्स हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन के जो मार्क्स हैं, M Phil, P H D, NET सबके हैं, रिसर्च पब्लिकेशन हो गए आपके, टीचिंग या पोस्ट डॉक्टरल एक्सपीरियंस हो गया, अवार्ड हो गए, ठीक है, स्टेट लेवल कोई अवार्ड है या इंटरनेशनल अवार्ड है, रिटन एग्जामिनेशन भी होगा आपका फोर्टी मार्क्स का और प्रेजेंटेशन होगी ट्वेंटी मार्क्स की और इंटरव्यू टेन मार्क्स का होगा। टोटल आपके हंड्रेड मार्क्स हो गए, sorry total one forty marks हो गए हैं आपके। तो ये आपका क्राइटेरिया रहेगा सिलेक्शन के लिए, ठीक है। ये आपने एप्लीकेशन फ़ी है, आप देख लीजिए, ये एप्लीकेशन फ़ी आपकी पंद्रह सौ रुपये है। आपका डिमांड ड्राफ्ट बनाना है आपको और फॉर्म के साथ ही भेजना है। पंद्रह सौ रुपये है अनरिजर्व ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए, जबकि सेवन फिफ्टी रुपीज़ है एससी एसटी और पीडब्ल्यूबी जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है उनके लिए। और फॉर्म फिल करके फॉर्म जो है इसकी, इसका जो फॉर्म है वो आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड करना है। आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना है अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग और उसको भेज देना है इस पते पर, controller Acharya Narendra Deva university of agriculture and technology, Kumarganj, Ayodhya, ठीक है। तो ये इनका एड्रेस है जिस पे आपको भेजना है। आपको देखो इसमें इन्होंने लिखा है कि डिमांड ड्राफ्ट लगाना है, बैंक चार्जेस जो है इसके एडिशन में जो भी हैं वो आपको पे करने हैं इसी के साथ जब डिमांड ड्राफ्ट बनाओगे, ठीक है। और फ़ी रिटर्नेबल नहीं है, आपने एक बार फ़ी पे कर दी कोई रिटर्न नहीं करेंगे फ़ीस को। और ये आपका क्या है, इसमें लिख मेंशन करना है एप्लीकेशन फॉर्म जब आप भरोगे उसका जो एनवलप होगा, application form for the post of, जिस पोस्ट के लिए आप भर रहे हो, सीरियल नंबर क्या है पोस्ट का, इस एडवर्टीज़मेंट में ऊपर वन टू थ्री करके सीरियल नंबर है, रेफरेंस नंबर जो है एडवर्टीज़मेंट जो हुआ है ये आपका, ये आपको भेजना है और लास्ट डेट आपको लिख के जो भी आपका एनवलप रहेगा उसके ऊपर ये सब कुछ लिखना है और तब आपको भेजना है along with all the documents. जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी फ़ोटोकॉपी भी इसके साथ में आपको भेजनी है। ये सब जो है डॉक्यूमेंट्स इन्होंने देखो यहाँ पे लिखे हुए हैं कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको। तो आप ये इंस्ट्रक्शंस वगैरह हैं, एक बार ज़रूर देख लीजिएगा फॉर्म फिल करने से पहले। और इनकी वेबसाइट से आपको फॉर्म डाउनलोड करना है और ऑफलाइन भेजना है, ऑनलाइन इसमें इन्होंने एप्लीकेशन नहीं मांगी।